नमस्कार दोस्तों, रेडियो हिंदुस्तान से मैं वर्षा अग्रवाल आज आप सभी के समक्ष हमारे ऐतिहासिक कहानियों में से एक कहानी लेकर आई हूँ, जो कि आधारित है पृथ्वीराज चौहान जी पर। जी हाँ, महापराक्रमी महापराक्रमी पृथ्वीराज चौहान की कुछ गलतियाँ इसमें बताई जा रही है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत सारी चीज़ों में भुगतान भुगतना पड़ा था। सुनिएगा, उनके ऊपर कुछ ये चर्चा है थोड़ी सी। पृथ्वीराज चौहान राजा सोमेश्वर और कलचुरी की राजकुमारी रानी कपूर देवी के पुत्र थे। पृथ्वीराज विजय के अनुसार उनका जन्म ज्येष्ठ माह के बारहवीं तिथि को हुआ था। वे बहुत सी भाषाओं के जानकार थे। धनुर्विद्या में महारत हासिल कर रखा था। शब्द भेदी बाण के थे वे सिद्धहस्त। उन्होंने बचपन में शेर का जबड़ा अपने हाथों से फाड़ दिया था। जब उनके पिता सोमेश्वर का देहांत विक्रमी संवत में हुआ था, उस समय पृथ्वीराज मात्र ग्यारह वर्ष के थे। जी हाँ, सिर्फ़ वो ग्यारह साल के थे उस वक्त। अपनी माँ के संरक्षण में उन्होंने राजगद्दी संभाली। हालाँकि हमीर महाकाव्य दावा करता है कि राजा सोमेश्वर ने खुद पृथ्वीराज को गद्दी सौंपकर संन्यास लेकर गए थे। पृथ्वीराज का शासन उत्तर पश्चिम भारत से लेकर हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, दिल्ली, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों तक विस्तृत था। पृथ्वीराज चौहान तरावरी में एक किला बनवाया था, जो करनाल में है, जिसका पहला नाम तराइन था। सद, सन ग्यारह सौ पिचहत्तर में मोहम्मद गौरी ने सिंधु नदी पार कर मुल्तान पर अधिकार कर लिया। वह गुजरात पर हमला किया, जो चालुक्य सोलंकी राजा द्वारा शासित था। गुजरात की ओर जाते हुए उसकी सेना चौहान साम्राज्य के पश्चिमी हिस्से से होकर गुजरी थी। ऐसा उस क्षेत्र के मंदिरों के विध्वंस और भाटी शासक लोध्रू के पददलित किए जाने से पता चलता है। इसके बावजूद पृथ्वीराज चौहान ने चालुक्य की सहायता से अपने मंत्री कदम बावसा की सलाह पर नहीं किया। हालाँकि चालुक्य ने शैतान मोहम्मद गौरी को हरा दिया, पर इस युद्ध से चौहानों ने दूरी बनाए रखा। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था। यदि चौहानों ने चालुक्यों के साथ मिलकर आक्रमणकारी मोहम्मद गौरी के विरुद्ध लड़े होते तो गौरी या उसके एक भी सैनिक ज़िंदा वापस नहीं गए होते। फिर कोई मुस्लिम शैतान भारत पर आक्रमण करने की हिम्मत ही नहीं करता। परंतु सक्षम सबल महापराक्रमी सम्राट पृथ्वीराज चौहान ने भारत राष्ट्र और भारत की जनता के साथ इससे भी भयानक गलतियाँ कर आगे प्रदर्शन किया। भारत पर मुस्लिम आक्रमण लगातार हो रहे थे। चौहान साम्राज्य भी इससे अछूता नहीं था। मोहम्मद गौरी का आक्रमण चौहान साम्राज्य पर भी हुआ था। और बात यह है कि चौहानों चौहानों उन्हें बार बार चौहानों ने उन्हें बार बार शिकस्त दी थी। इन विषम परिस्थितियों में भारत के दो शक्तिशाली राज्यों का आपसी टकराव कतई उचित नहीं था। जयचंद्र मूर्ख था और आगे गद्दार भी बना, पर दुश्मन के सर पर होते हुए सिर्फ़ एक स्त्री के लिए एक बड़े राज्य के विरुद्ध दुश्मनी मोल लेना कतई उचित नहीं था। और न ही एक स्त्री के लिए अपने 40 प्रतिशत वीर योद्धाओं को कुर्बान करना सही था। इसका परिणाम हुआ क्या? हुआ ये कि पृथ्वीराज चौहान न केवल सैन्य रूप से कमज़ोर हुए, बल्कि उनके सहयोगी कन्नौज, जो कभी मुस्लिम आक्रमणकारियों के विरुद्ध साथ लड़ते थे, वे भी उनके दुश्मन हो गए। इतना ही नहीं, संयोगिता के अपहरण की घटना के बाद जयचंद ने विदेशी आक्रमणकारी मोहम्मद गौरी की पृथ्वीराज चौहान से विरुद्ध हर प्रकार से सहायता की। हमीर महाकाव्य के अनुसार जब गौरी ने पृथ्वीराज चौहान के साम्राज्य पर हमला किया तो पृथ्वीराज ने गौरी को हराकर युद्ध में बंदी बना लिया और उसे उन राज्यों के अधिपतियों से माफ़ी मांगने के लिए बाध्य किया, जिससे उसने, जिसे उसने लूटा था। फिर उसे ज़िंदा छोड़ दिया। पृथ्वीराज प्रबंध ऐसे आठ युद्धों का विवरण देता है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हराकर बंदी बनाया और फिर यूँ ही छोड़ दिया। न तो दंडित किया और न ही हरजाना वसूला। प्रबंधन कोश पृथ्वीराज चौहान द्वारा 20 बार मोहम्मद गौरी को हराकर बंदी बनाए जाने का ज़िक्र करता है और 21वीं बार हार जाने का ज़िक्र करता है। सुरजन चरित्र और पृथ्वीराज राजो रासो भी मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच 21 युद्धों का वर्णन होता है। गौरी ने सरहिंद भटिंडा पर हमला किया, जहाँ थोड़े ही से दुर्ग रक्षक थे, फिर भी वीर क्षत्रियों ने उनके छक्के छुड़ा दिए। फिर गौरी ने शांति वार्ता के लिए उन्हें बुलाया और कैद कर छल से दुर्ग पर अधिकार कर लिया। यह सुनकर पृथ्वीराज चौहान ने गौरी पर हमला किया, गोरी पर हमला किया, गोरी सेना सहित दुर्ग छोड़कर भाग गया। भटिंडा को फिर से हिंदू क्षेत्र में मिला लिया गया। गद्दार जयचंद के सहयोग से भर, गद्दार जयचंद के सहयोग के भरोसे गौरी ने फिर आक्रमण किया, पर इस बार भी पृथ्वीराज चौहान ने, पृथ्वीराज चौहान के वीर सैनिकों ने उसे निस्तानभूत कर हाथ पैर बाँध कर पृथ्वीराज चौहान के सामने पेश किया। पृथ्वीराज चौहान ने हरजाना वसूल कर उस नर पिशाच को दया कर या अहंकार बस इस बार भी ज़िंदा छोड़ दिया। इस प्रकार तराइन युद्ध से पहले पृथ्वीराज चौहान ने शैतान मोहम्मद गोरी को कई बार कुत्ते की तरह दौड़ाकर भगाया था, फिर पकड़कर ज़िंदा छोड़ दिया था। जयचंद के सहयोग से लड़ रहे मोहम्मद गौरी को तराइन के युद्ध में भी हिंदू वीरों ने छक्के छुड़ा दिए। उसने हाथ जोड़कर रात्रि में युद्ध विराम की प्रार्थना की, जिसे पृथ्वीराज चौहान ने धर्म युद्ध की नीति के अनुसार उचित समझ मान लिया, परंतु शैतान गौरी रात्रि में पृथ्वीराज चौहान के विभिन्न पृथ्वीराज चौहान के निश्चिंत सोए हुए सैनिकों पर एकाएक धावा बोल दिया और उन्हें गाजर मूली की तरह काट दिया। पृथ्वीराज चौहान भी बुरी तरह से घायल हो दुश्मन सेना से घिर गए। गोरी उनके पास अट्टहास करता हुआ पहुँचा और बोला, आखिर मैंने तुम्हें हरा ही दिया। तुमने छल से हराया है, यह धर्म युद्ध नहीं अपनी शारीरिक पीड़ा को दबाते हुए चौहान क्रोध से फुफकारता हुआ चीखा। युद्ध जितना ही हमारा धर्म है, जीत चाहे जैसे मिले। गोरी हंसने लगा। अपने क्रोध पर काबू पाने की कोशिश करते हुए चौहान गरजा, युद्ध में हार जीत होता ही रहता है। मैंने तो तुम्हें कई बार रणभूमि में हराया और बंदी बनाकर छोड़ दिया था। पर मैं तुम्हारी तरह मूर्ख नहीं हूँ, गोरी अट्ठास करते हुए बोला। मैं हाथ में आए शत्रु को ज़िंदा छोड़ने की मूर्खता नहीं करूँगा और न ही हाथ में आए तुम्हारे राज्य को छोड़कर चला जाऊँगा। पृथ्वीराज चौहान के दिल में दर्द और पश्चाताप की एक भयंकर लहर सी उठी। वह अपने अहंकार अहंकार वश पूर्व में किए गए अपनी गलती पर घोर निराशा में डूब गया।